अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे। हम भी ठीक ठाक हैं। और आज मैं सुबह आठ बजे आई हूँ अपने अम्मी के घर से Hum Wapas Apne Ghar पे। तो यहाँ पे आने के बाद घर बंद पड़ा था, इस वजह से इतना ज़्यादा गंदा हो गया है, बहुत चारों तरफ धूल धूल हुआ है। तो हम पहले किचन में आ गए थोड़ा सा फ्रेश होने के बाद कि चाय नाश्ता किया जाए पहले। और यहाँ पे मैं चाय बना चुकी हूँ, अब जा रहे हैं हम लोग चाय नाश्ता करने। अम्मी के घर से मेरे घर की दूरी आठ घंटे का सफ़र है। तो इधर से तो हम लोग गए थे कार से, लेकिन उधर से हम ट्रेन से आए हैं। लेकिन अभी भी लग रहा है कि पूरी बॉडी हिल रही है और हम ट्रेन में बैठे हुए हैं। चाय नाश्ता करने के बाद और थोड़ी देर आराम करने के बाद हम आ गए हैं किचन में, किचन साफ़ करने के लिए, क्योंकि हमारा किचन बहुत गंदा हुआ था। तो इसको पहले साफ़ कर लेंगे तो हमको कुछ भी बनाने में बहुत ही आसानी होगी। और बाकी का बेडशीट बच्चियाँ चेंज कर रही हैं। अचानक जाने का प्रोग्राम बन गया और मेरी बेटी का ट्वेल्थ का बोर्ड का पेपर ख़त्म हुआ था, तो वो एकदम परेशान हो गई थी कि मम्मा कहीं ले कर के चलिए, एक साल से हम कहीं गए नहीं हैं, तो कहीं नहीं तो नानी ही के घर चलिए। तो हम कहें कि अच्छा ठीक है चलो, जबकि और बाकी बच्चों का बहुत नुकसान हो गया है और बार-बार स्कूल से फ़ोन भी आ रहा था, जबकि हम एप्लीकेशन दे करके गए थे, लेकिन फिर भी बीस बाईस दिन लग गया है वहाँ पे। और बीच-बीच में स्कूल बंद भी हो रहा था दो दो तीन तीन दिन के लिए, कुछ ना कुछ त्यौहार और गुड फ्राइडे ये सब पड़ जा रहा था। तो, तो उसमें जो है मेरे छोटे बेटे का तो ज़्यादा नहीं नुकसान हुआ है क्योंकि वो क्लास सेकेंड में है, लेकिन जो मेरा बेटा नाइन्थ में है उसका ज़्यादा नुकसान हो गया, उसकी छुट्टियाँ नहीं हो रही थी। तो उसके टीचर बार बार फ़ोन कर रहे थे कि बहुत नुकसान हो रहा है बच्चे का, एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। तो जबकि उसके क्लासमेट से हम नोट्स मांग करके और उसका वर्क कंप्लीट करा रहे थे, वहाँ पे भी थोड़ा बहुत बाकी है और ज़्यादातर हो गया है, लेकिन क्लास में पढ़ने की बात ही अलग होती है। और अभी बुक्स भी इन लोगों का लेने जाना है, थोड़े बहुत बुक्स लिए थे और थोड़े बहुत अभी शॉप पे बुक्स नहीं आया था, तो वो लोग बोले थे कि कुछ दिन के बाद आएगा, एक हफ़्ते के बाद। तब तक हम थे ही नहीं, अब जाएंगे, आज ही जाना पड़ेगा हमको लेने के लिए। और कवर भी लगाना है, बहुत सारे काम पड़े हुए हैं। तो और बातों बातों में यहाँ पे मेरा चूल्हा साफ़ हो चुका है और देखिए एकदम अच्छे से क्लीन हो गया, बिल्कुल चमकने लगा है। यहाँ पे मैं चूल्हे को स्क्रबर से स्क्रब करके और कॉटन के कपड़े से इसको मैं साफ़ की हूँ। आप लोग किस चीज़ से साफ़ करते हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मैं तो ज़्यादातर कॉटन का दुपट्टा जो पुराना हो जाता है उसी को दो तीन टुकड़ा करके और उसी से किचन टेबल और चूल्हा साफ़ करती हूँ। अगर।
लेकिन अभी तो मुझे जो सामने कपड़ा दिखा है उसी से साफ़ किए हैं और अभी दुपट्टे का नहीं बनाए हैं, अभी तो आए हैं तो बस ये है कि जल्दी जल्दी थोड़ा बहुत साफ़ हो जाए और खाना बनाने लायक हो जाए। तो अब हम आज बनाएँगे चावल और दाल सिर्फ़ सादा सादा, क्योंकि रमज़ान में बहुत ज़्यादा ऑयली हम लोग खाना खाए हैं तो अब कुछ दिन सादा खाना खाया जाए। हम चूल्हे का स्टैंड भी धुल रहे हैं और साथ साथ में जो चाय नाश्ते का बर्तन है उसको भी हम सोचे कि इसी वक्त साफ़ कर लेते हैं। और वीडियो बनाना तो बहुत ही आसान लगता है, लेकिन एडिट करना, आवाज़ देना बड़ा मुश्किल लगता है, समझ में नहीं आता है कि क्योंकि वहाँ पे तो हम वीडियो नहीं बना पा रहे थे, नहीं एडिट कर पा रहे थे, इतना टाइम ही नहीं मिल रहा था, टाइम भी मिल रहा था तो दिल नहीं कर रहा था रमज़ान में करने के लिए। तो तो यहाँ पे मैं सोची कि अब मैं रोज़ वीडियो बनाऊँगी और रोज़ डालूँगी और कोशिश करूँगी, रोज़ अगर हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं हो तो एक दिन गैप भी हो सकता है, लेकिन अब डेली जो है इस पर रेगुलर काम करना है। हम लोग तो नए यूट्यूबर हैं तो वैसे भी व्यूज़ कम आते हैं, आते ही नहीं हैं, तो एक दूसरे का सपोर्ट करते रहना है और इंशाअल्लाह कामयाबी ज़रूर मिलेगी। और मैं अब रेगुलर वीडियो डालूँगी तो आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और जी यहाँ पे मेरा चूल्हा हो चुका है साफ़ और स्टैंड भी साफ़ हो गया है और मेरा किचन टेबल एकदम चमकने लगा है। और अब हम जा रहे हैं यहाँ पे दाल रखने, तो ये हम अरहर की दाल रख रहे हैं बनने के लिए ताकि मेरा दाल भी साइड में बन जाए। और अब देखें बच्चे क्या कर रहे हैं <laughs> दूसरे साइड में, क्योंकि उनको बोले हैं कि जा कर के नहा लो। ट्रेन से आने के बाद यही दिल होता है कि कब नहा लिया जाए, नहा धो करके। दाल में हल्दी और नमक डाल करके हम अब चढ़ा दिए हैं। और यहाँ पे मेरी बेटी झाड़ू लगा करके और ये पोछा कर रही है और रूम भी साफ़ ये लोग कर दिए हैं। कभी-कभी बच्चे भी बहुत काम कर जाते हैं। तो और यहाँ पे मेरा काम कितना हल्का हो गया और एकदम आसानी हो गई। तो थोड़ी देर आराम करने के बाद हम चले गए मार्केट बुक्स लेने के लिए। बुक्स ले कर के आए हैं तो अपनी छोटी बेटी को दे दिए बुक्स में कवर लगाने के लिए। तो यहाँ मेरा छोटा बेटा और मेरी बेटी बुक्स में कवर लगा रहे हैं और बड़ा बेटा अपना वर्क डन कर रहा है। आज का व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।